है गाइस आज हमारे NS200 में हम अलग तरीके से कुछ परफॉमेंस को अपगरेट करने वाले हैं यहां पर देखे तो हमारे जो एनस वह पूरी तरीके से यहां पर रेडी है बर्ड मैं आपको दिखाऊंगा कि हम क्या-क्या अपग्रेड करने वाले हैं इस सर्विस में यहां पर सबसे पहले यहां पर मैं आपको दिखाता हूं कि हमारा जो एनस है वह अभी तक कितना चल चुका है और उसके बाद मैं मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम अपने एनस में जो है अपगरेट करने वाले हैं यहां पर अगर धियान से देखोगे इस मीटर में तो फिप साथ-साथ हम डालने वाले हैं M3 brand का नहीं sorry 3M brand का जो ओयल एडेप्टी है उसको यहां पर आप देखे तो यह जो ओयल एडेप्टीब है यह 20 ml का है सायत और यहां पर सबसे पहले अगर हम इसके इंजिन ओयल को ड्रेन करें तो आपको देखने को मिलेगा बिलकुल काला काल इंजिन ओयल और यहां पर आप देखे तो बहुत ज़्यादा काला हो चुका है हमारा इंजिन ओयल और यह जो इंजिन ओयल है यह मोटूल का 47100 20W 50 है और यहां पर हम साधी तर एर फिल्टर जो है उसको भी यहां पर चेंज कर रहे हैं यह सब हम खूदी करें इसके लिए को हषार जो service देगां यहां उर्फिल्टर का ए और फिल्टर को बारी आता। यहां पर फिल्टर को खोलने ने के लिए यहां पर दो है उसके बाद मैं जो भी हो बोल्ट है जो कि यहां पर अच्छे से यह लगा देते हैं उसके बाद मैं हम चोसे हैं ब्लक ाब यहां पर यह को च성 होता है यहां पर हम का जो तोड़ा तो दिक्शक होता है आप demotons ने बारा सो ml का engine oil जाता है तो यहाँ पे हम 300 ml का जो इंजीन oil है उसको अलग रख रहे हैं यहाँ पे अब देसे तो engine oil का जो color है वो पूरा का पूरा red है और यह गाढ़े color का red है तो मुझे लगता है काफी अच्छा upgrade होने वाला है हमारे engine में engineer के बाद मैं हम 3M का जो adaptive है उसको यहाँ पे डाल रहे है और इसका जो color है वो थोड़ा सा golden type का color है और यहाँ पे इसको पूरा का पूरा जो ट्यूब है उसको पूरा का पूरा यहाँ डाल देना है उसके बाद मैं आपको मैं दिखाता हूं कि किस तरह के से बाइक का जो sound है उसमें change बगरा हुआ है मैं आपको बताओं कि इस engine oil के बाद में हमरे बाइक में क्या क्या improvement हुए है तो यहाँ पे हमरे engine oil के साथ में जो improvement हुए है इतना मेहनद करने के बाद में हमरे bike में सबसे पहला तो यहाँ पे mid range में बहुत ज़्यदा smoothness है और अच्छा pick up point के साथ में अच्छी तरीके से performance दे रहा है यहाँ पे मैं pick up की बात कर रहा हूँ यहाँ पे मैं mid range में pick up की बात कर रहा हूँ यहाँ आप अगर instant pick up की बात करोगे तो instant pick up जो है बिलकुल normal है यहाँ पे कोई भी improvement नहीं हुआ है बस यही है improvement इस engine oil के difference से साथ में और मैं यहाँ पे और एक वीडियो बनाने वाला हूँ जहाँ पे मैं 10W50 और 20W50 का total review करने वाला हूँ आई होप यह जो वीडियो है आपको पसना है होगा फिर भी कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमिना में उसे पूछ सेकते हो इस engine oil को आप बाय करना चाहते हो तो नीचे डिसक्रिसम में उसका link है तो आप चाहो तो वहाँ पे बाय कर सकते हो आज के बस इतना है आई है improvACE आई है क्ये उस्टियो तो इंक ए RICHं